हैं आठवें कवि के बारे में, <coughs> सॉरी नौवें कवि के बारे में। तो महाकवि भर्तृहरि का नाम तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, है ना। और आप लोगों ने जब एमए किया है, बीएड किया है और कहते हैं शास्त्री भी किया है, तो ये इनका ग्रंथ तो ये मान लो रखा ही जाता है। नीति शतक जो है बहुत इनका फेमस ग्रंथ है, जो हर पाठ्यक्रम में रखा ही जाता है। तो महाकवि भर्तृहरि भी मुक्तक काव्य के जो है बहुत अच्छे कवि हुए हैं संस्कृत साहित्य में, जिनके तीन रचनाएँ हैं, नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक, तीनों ही शतक हैं। ये इनके तीनों शतकत्रय हैं, ये मान के चलिए। तो ये शतकत्रय के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो ये महाकवि भर्तृहरि भर्तृहरि है। तो भर्तृहरि के बारे में कहा जाता है, <clears throat> इनका जन्म समय में दो प्रमाण मिलते हैं, सत्तावन ईसा पूर्व अर्थात बीसी, सत्तावन बीसी, ठीक है, और पांच सौ पिचहत्तर से साढ़े छह सौ ईस्वी, तो ये एडी, तो ये इनके दो प्रमाण मिलते हैं। इस प्रकार से भर्तृहरि के समय के बारे में अगर आ जाए तो आपको जो है दोनों करना है, अगर एक आए तो कोई एक करना है। देखो होता यह है कि संस्कृत साहित्य में प्राय कवि, कई सारे कवि ऐसे हैं जो अपना परिचय नहीं लिखते हैं, लेकिन जो टीकाकार होते हैं, जो पंडित लोग होते हैं, वो कहीं ना कहीं से रिसर्च करके अनुमानित समय उनके बारे में बताते हैं। अब कालिदास के बारे में कोई सही जानकारी नहीं मिलती है, है ना, लेकिन फिर भी अनुमान से सब लोग लगाते हैं। तो कोई भी कवि जो है अपना परिचय अगर नहीं देगा तो अपन को कहाँ से प्राप्त होगा? तो ये सारी चीजें अनुमानित होती हैं, लेकिन परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। तो आपको इस तरीके से अनुमानित ही जो प्रचलित है वो ही आपको लगाना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से महाकवि भर्तृहरि के बारे में कहा जाता है कि ये विक्रम संवत के प्रवर्तक, अर्थात जो अपन कहते हैं ना कि विक्रम संवत इतना है, तो ये राजा विक्रमादित्य के समय से चला आ रहा विक्रम संवत है। तो इसीलिए कहते हैं <coughs> विक्रम संवत के प्रवर्तक राजा विक्रमादित्य के ये बड़े भाई थे। क्या थे? ये राजा विक्रमादित्य के बड़े भाई थे। और इनकी पत्नी का नाम पिंगला था, भाई है ना। और ये विक्रमादित्य थे, इनके गुरु का नाम गोरखनाथ था। और बसुरात बौद्ध मत में मानते हैं कि बौद्ध मत के थे ये भर्तृहरि। तो इनका जो है पिता का नाम जो है क्या था? बसुरात था, ये मतलब गुरु का नाम जो है बसुरात था, ऐसा कहा जाता है। तो अगर पूछे कि बौद्ध मत के अनुसार भर्तृहरि के गुरु का नाम क्या था, तो आपको बसुरात लगाना है। और ऐसे सामान्य पूछे गोरखनाथ आपके ऑप्शन में हो तो वो आपको करना है। तो ये आप अच्छा पढ़ेंगे तो आपको उसमें कोई संशय नहीं होगा। इनके पिता का नाम गंधर्व सेन था, जो मानव देश के राजा थे। ठीक है ना? तो मानवा देश अर्थात उज्जैनी उज्जैनी को ही माधव प्रदेश कहा जाता है। तो अपन को माधव प्रदेश के ये राजा थे इनके पिता, जिनका नाम गंधर्व सेन था। और एक इत्सिंग है चीनी यात्री, उसके कथन के आधार पर भर्तृहरि को क्या कहा जाता है? बौद्ध कहा जाता है। ठीक है? तो ये इनके बारे में कहा है। अब देखें क्या कह रहे हैं। भर्तृहरि वेदांतोक्त ब्रह्म के उपासक थे। ठीक है ना? तो वेदांत में जिस प्रकार से ब्रह्म की उपासना की चर्चा की गई है, उसी प्रकार से ये वेदांत दर्शन में जो है, ब्रह्मा की जिस प्रकार से वर्णन किया गया, उसी के ये उपासक थे। इनके काव्यों में जो है, वैधर्वी रीति है। कौन सी रीति पाई जाती है? वैधर्वी रीति इनके काव्यों में पाई जाती है। गुण इनका प्रसाद है और प्रसाद गुण है और माधुर्य गुण है, ये इनके काव्यों में पाए जाते हैं। ठीक है? इनका प्रिय छंद महाकवि भर्तृहरि का है, वो है शार्दूल विक्रीडित इनका प्रिय छंद है। ठीक है? उसके बाद इनकी रचनाएँ हैं वाक्यपदीयम, अर्थात जो व्याकरण ग्रंथ है, जिसके बारे में इन्होंने जो है बहुत अच्छा शब्द सिद्धि के बारे में बहुत अच्छी लिखा है वाक्यपदीयम में। नीति शतकम ये मुक्तक काव्य है, जिसमें 111 श्लोक हैं। श्रृंगार शतक ये भी मुक्तक काव्य है, इसमें 103 श्लोक हैं। और वैराग्य शतक ये भी मुक्तक काव्य है, इसमें 111 श्लोक हैं। ठीक है, इस प्रकार से ये इनके मुख्य ग्रंथ हैं चार। अब देखें मुक्तक काव्य इनके तीन हैं, ठीक है ना, तीनों मुक्तक काव्य हैं, नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक। और शतकत्रय भी है, क्यों? क्योंकि सौ से श्लोक कम नहीं होना चाहिए और सब में सौ से प्लस श्लोक इनके ग्रंथों में है। नीति शतक में 111 है, श्रृंगार शतक में 103 है और वैराग्य शतक में 111 है। इस प्रकार से <clears throat> सौ से कम होंगे तो शतक नहीं बनेगा, है ना। क्रिकेट में आप लोग देखते ही होंगे, है ना, कि भाई एक रन से रह गया खिलाड़ी तो क्या हो जाता है भाई, शतक नहीं होता है। सौ से अधिक होगा तो भी शतक ही कहेंगे। मान लो किसी खिलाड़ी ने क्रिकेट में सौ से अधिक रन बना दिए तो क्या कहोगे, भाई आज तो शतक लगा दिया इसने, है ना। तो भाई सौ से कम श्लोक नहीं होना चाहिए, सौ से अधिक हो चलेगा, ठीक है। तो ये इनके शतकत्रय के जो रचयिता हैं वो कौन कहलाएँगे, भर्तृहरि। इस प्रकार से आपको जानना है। इनका प्रसिद्ध ग्रंथ जो है वो नीति शतक है।
तो इन, इसकी विधा भी मुक्तक काव्य है और शतक ग्रंथ है और नीति शतक के संपूर्ण विषय को दस पद्धतियों में समायोजित किया गया है। मतलब दस पद्धतियों में इकट्ठा किया गया है। मूर्ख पद्धति, विद्वत पद्धति, दुर्जन पद्धति है ना, मान शौर्य पद्धति, ऐसी कई पद्धतियाँ जो हैं सज्जन पद्धति सुजन पद्धति है ना, ऐसी सारी पद्धतियाँ उसमें कही गई हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये नीति शतक के बारे में मिलता है। तो आप लोगों ने सबने पढ़ा होगा और भी विस्तार से आप लोग पढ़ लीजिए। तो इस प्रकार से ये महाकवि भर्तृहरि के बारे में था परिचय जो आप लोगों को अपने पाठ्यक्रम में पढ़ना है। इस प्रकार से कुल मिलाकर के अपने पाठ्यक्रम में मात्र दस कवियों का परिचय है। तो ये दस कवियों के बारे में हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है। इनकी एक एक जन्म समय क्या माना है, रचनाएँ इनकी क्या है, एक बार आप लोग भी जो है अच्छे से उस पर बढ़िया विचार कर लीजिए, रट लीजिए और जो समझ सकते हो वो समझ लीजिए। तो ये सारी चीजों को आप पढ़ करके अपना अध्ययन में अच्छा वो करेंगे और निश्चित तौर पे मैं मानता हूँ कि हमारे इसके माध्यम से आप लोग अपने अध्ययन के माध्यम से जरूर इस परीक्षा में सफल होंगे, जो जल्द ही आपके सामने परीक्षा की तिथियाँ घोषित होंगी, तो आप लोग जरूर फतेह करके आएँगे, ऐसा मेरा विश्वास है। चले आगे चलते हैं। तो ये आपके नौ कवि यहाँ तक संपूर्ण हुए। अब।